अस्सलाम वालेकुम dear students, how are you all? My name is Anam Rabbani and I am your teacher of Social Studies for Grade 5. बच्चों, हम पढ़ रहे थे chapter number 5 about our country. हमने कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ के बारे में पढ़ा था और बाकी के इंपॉर्टेंट सिटीज़ के बारे में हम अभी पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे अपने इंपॉर्टेंट सिटी Rawalpindi के बारे में। Takes its name from the Rawal Lake nearby. तो हम इसको Rawalpindi क्यों कहते हैं? इसका नाम हमने लिया है फ्रॉम the Rawal lake, क्योंकि इसके करीब है Rawal Lake. Major city on the Grand Trunk Road between Peshawar and Lahore. ये बहुत ही मेजर सिटी है on the Grand Trunk Road. Grand Trunk Road पे जो कि कनेक्ट करती है Peshawar और लाहौर को। One of the oldest settlements along the Khyber Peshawar Lahore route. Oldest settlements होने का मतलब ये है कि अगर आप किसी जगह पे जा रहे हो और आपने कहीं पे रुकना है, थोड़ी देर रेस्ट करनी है, कुछ खाना पीना है, तो उसको आप कहोगे कि ये एक सेटलमेंट है। तो Rawalpindi is the oldest settlement, यानी कि ये बहुत ही पुराना शहर है, एक ऐसी जगह जो बहुत पुरानी है जहाँ पे रुका जा सकता था। अगर आप ट्रेवल कर रहे हो उस रूट पे जो कनेक्ट करता है खैबर को, Peshawar को और लाहौर को। Jahangir, the Mughal emperor, mentions Rawalpindi in his memoirs, the Jahangir Nama. अब जो जहांगीर था, जो कि एक मुगल बादशाह था, he was a Mughal emperor, उसने एक मेमोयर लिखा। मेमोयर हम किसको कहते हैं? जिसमें आप अपनी मेमोरीज लिखते हो, अपनी यादें लिखते हो, आपके साथ क्या-क्या हुआ, आपने क्या-क्या देखा, ये सब कुछ आप उसमें लिखते हो। तो जहांगीर ने एक मेमोयर लिखा था जिसका नाम था जहांगीर नामा, और जहांगीर नामे में भी Rawalpindi का जिक्र है। British forces fought many battles in this region to take the Khyber Pass and establish control over Afghanistan. अब जो ब्रिटिश फोर्सेस थी उन्होंने बहुत सी जंगें लड़ी, fought many battles, कई बैटल्स लड़ी इन दिस रीजन, जो ये इलाका है जहाँ पे Rawalpindi इस वक्त है, to take the Khyber Pass, क्योंकि वो खैबर पास पर कब्जा करना चाहते थे। खैबर पास कनेक्ट करता है पाकिस्तान को अफगानिस्तान से, and establish control over Afghanistan, क्योंकि वो क्या चाहते थे, वो अफगानिस्तान के ऊपर कब्जा करना चाहते थे, वो अफगानिस्तान तक रसाई चाहते थे, इसलिए वो पहले चाहते थे कि खैबर पास उनके कंट्रोल में आ जाए ताकि वो अफगानिस्तान पर कब्जा कर सकें।
It is the capital of headquarters of Pakistan Armed Forces. अब जो पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस के हेडक्वार्टर्स हैं, जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं हमारी मिलिट्री यानी कि हमारी फौजी, उनमें से ज़्यादातर जो प्लान की जाती हैं, जो स्ट्रैटेजी अपनाई जाती है, वो सब कुछ डिसाइड किया जाता है Rawalpindi में, क्योंकि वहाँ पे PAF Pakistan armed forces के हेडक्वार्टर्स हैं, यानी कि जहाँ से एक्चुअली सब कुछ हेड किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है। An important trade and commercial centre, तो ये तो हमने अगर आपको याद हो तो कराची के बारे में भी पढ़ा था कि it is an important trade and commercial centre, कि ये तजारत, कॉमर्स, ट्रेड, कारोबार, इन सब का एक इम्पॉर्टेंट सेंटर है। हमने कराची के बारे में भी ये चीज़ पढ़ी थी और इसके अलावा हमने लाहौर के बारे में भी ये चीज़ पढ़ी थी कि वो कॉमर्स और ट्रेड के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो सेंटर्स हैं, उनमें बहुत अहम रोल अदा करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं अपने एक और इम्पॉर्टेंट सिटी की, यानी कि Peshawar की। कैपिटल ऑफ खैबर पख्तूनख्वा, तो Peshawar कैपिटल है ऑफ खैबर पख्तूनख्वा, जिसको नॉर्मली केपीके भी हम कहते हैं। Long history dating back to ancient times. Peshawar की भी बहुत इम्पॉर्टेंट हिस्ट्री है, बहुत अहम और इंटरेस्टिंग तारीख है। जैसे कि हमने बाकी सिटीज़ के बारे में भी पढ़ा कि अगर आप उनकी हिस्ट्री के बारे में पढ़ना शुरू करो तो all of them have very important histories, बहुत से इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग इंसिडेंट्स हैं इन सब शहरों की तारीख में। It guards the Khyber Pass. Peshawar guard करता है यानी कि हिफाजत करता है। ये एक ऐसी पोजीशन पे है जो कि शुरू में है खैबर पास के, सो इट गार्ड्स यानी कि हिफाजत करता है the Khyber Pass. It is through this pass that armies, people and cultures entered this region and moved to Central Asia. अब ये जो पास है जिसको हम खैबर पास कह रहे हैं, जिसके बारे में हमने पढ़ा कि वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान को आपस में कनेक्ट करता है, it is through this pass that armies, people and cultures, ये इसी पास के थ्रू मुमकिन हुआ कि मुख्तलिफ फौजों ने, लोगों ने और कल्चर्स भी, यानी कि मुख्तलिफ जगहों से ताल्लुक़ रखने वाले जो कल्चर्स थे, ट्रेडिशंस थे, नॉर्म्स थे, enter this region and move to Central Asia, इस रीजन में एंटर हुए जिस रीजन में इस वक्त पाकिस्तान मौजूद है, and move to Central Asia और पूरे एशिया में फैल गए। यानी कि जो इलाका है खैबर पास का, ये वो अहम इलाका है जहाँ से मुख्तलिफ साइड से सेंट्रल एशिया में लोग आए, फौजें आई, साथ साथ वो अपने कल्चर्स लेकर आए, अपनी ट्रेडिशंस लेकर आए। इसीलिए खैबर पास बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसी वजह से Peshawar भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
Center of some remarkable civilization such as Gandhara and Kushan Empire. तो जैसे कि मैंने पहले बात की कि हमारे जितने भी इम्पोर्टेंट सिटीज़ हैं उनकी कोई ना कोई इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है, इसी तरह Peshawar की भी बहुत इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है एंड इट इज़ सेंटर यानी कि मरकज़ है ऑफ सम रिमार्केबल सिविलाइजेशंस, कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट सिविलाइजेशंस का, सिविलाइजेशंस के किसी ख़ास दौर में कुछ लोग कैसे रहते हैं, such as Gandhara and Kushan Empire, जैसे कि Gandhara civilization and Kushan Empire. ये जो सिविलाइजेशंस थी ये एंशिएंट टाइम्स की यानी कि कदीम टाइम्स की सिविलाइजेशंस थी और ये इसी इलाके से ताल्लुक़ रखती थी जहाँ पे आज Peshawar है। Also an important city of Mughal Empire. इसके अलावा जो मुग़लों ने हम पर हुकूमत की, जितना अरसा वो ज़िंदा रहे और उनकी हुकूमत चलती रही, उस दौरान भी Peshawar बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट सिटी रहा। यहाँ पे बहुत सी इम्पोर्टेंट एक्टिविटीज़ हुई। अब आपकी एक्सरसाइज में there is a question, question number 8, which town is called the frontier town? कौन से टाउन को फ्रंटियर टाउन कहा जाता है? तो इसका जवाब है Peshawar. Peshawar is called the frontier town. अब हम अपने अगले सिटी के बारे में पढ़ लेते हैं, that is Quetta. The word Quetta comes from Pashto word Quetta which means fort. Quetta word एक पश्तो वर्ड से आया है, Quetta which means fort. Fort हम कहते हैं किले को। कैपिटल ऑफ बलोचिस्तान, Quetta किस जगह का कैपिटल है? It is the capital of our province Balochistan. Smallest of the provincial capitals but equal in importance. Although Quetta छोटा है, उसका एरिया कम है as compare to the other capitals that are present in our country, लेकिन इसकी अहमियत थोड़ी नहीं है, इसकी इम्पोर्टेंस थोड़ी नहीं है, ये उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि हमारे बाकी के कैपिटल्स। 1935 terrible earthquake destroyed most of the city. 1935 में क्या हुआ कि Quetta में बहुत ही एक बुरा ज़लज़ला आया जिसकी वजह से सब कुछ डिस्ट्रॉय हो गया, सारी बिल्डिंग्स ख़त्म हो गई, बहुत से लोग मारे गए और बहुत सा नुकसान हुआ इस ज़लज़ले के नतीजे में। Last days of Quaid-e-Azam spent here in Quaid-e-Azam Residency, now a museum. और कायदे आज़म ने अपनी ज़िंदगी के जो आखिरी चंद दिन थे वो भी गुजारे थे Quetta ज़ियारत में। वहाँ पे उनका घर था जिसको आज कायदे आज़म रेजिडेंसी कहा जाता है और अब उस घर को एक म्यूज़ियम बना दिया गया है, यानी कि लोग उसको देखने आते हैं और ये देखते हैं कि कायदे आज़म का घर कैसा था, वो किस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते थे, उनके घर का स्ट्रक्चर कैसा था।
आपकी एक्सरसाइज में there is a question, question number 7, why are there not many ancient buildings in Quetta? हमने जितने भी सिटीज पढ़े सब में कोई ना कोई इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स थी, एंशिएंट बिल्डिंग्स थी, लेकिन हमने Quetta के बारे में ऐसा नहीं पढ़ा। क्यों? Why are there not many ancient buildings in Quetta? क्योंकि मैंने आपको बताया कि Quetta में एक बहुत ही बुरा ज़लज़ला आया था जिसके नतीजे में बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, बहुत सी बिल्डिंग्स ख़त्म हो गई थी। इसलिए अगर कोई एंशिएंट बिल्डिंग्स मौजूद थी भी तो वो ज़लज़ले के नतीजे में ख़त्म हो गई थी। तो बच्चों यहाँ पे हमारे इम्पोर्टेंट सिटीज़ वाला टॉपिक ख़त्म होता है। बाकी का चैप्टर हम पढ़ेंगे अगले लेक्चर्स में। अपना और अपनी फैमिली का बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।